हेलो फ्रेंड्स, आप सभी का अपने HDS TUTORIAL पर स्वागत है। तो आज हम लोग इस वीडियो में देखेंगे कि Ramaanya talent Scholarship exam का रिजल्ट कब आएगा। काफ़ी लोग कमेंट किए हैं कि रिजल्ट कब आएगा। तो देखिए, यहाँ पर मैं ऑफिशियल साइट पर आ चुका हूँ Ramaanya talent Scholarship exam का। इसका लिंक मैं नीचे डिस्क्रिप्शन पर दे दूंगा, वहाँ से भी आप इस पेज पर आ सकते हैं और फिर आगे जैसा मैं करूँगा उसी तरीके से आपको करना है। जिन लोगों को भी Ramaanya talent Scholarship exam के बारे में नहीं पता है, Ramaanya talent Scholarship exam क्या होता है, तो आप नीचे डिस्क्रिप्शन पर एक लिंक दूंगा मैं। एक तो Ramaanya टैलेंट का वेबसाइट रहेगा और दूसरा रहेगा कि Ramaanya talent Scholarship क्या है, इस पर भी एक वीडियो बन चुका है, वो वीडियो का भी लिंक दे दूँगा, वहाँ से आप Ramaanya टैलेंट के बारे में पता कर सकते हैं। ठीक है, तो चलिए हम लोग वीडियो को आगे बढ़ाते हैं। नीचे स्क्रॉल करना है, यहाँ पर देखिए डाउनलोड रिजल्ट एक आइकन आ रहा है। ठीक है, आपका जो ऑफिशियल साइट है इसी में नीचे, और यहाँ पर साफ साफ लिखा हुआ है दिनांक 22 से 27 अक्टूबर के बीच स्क्रूटनी के लिए आवेदन कर सकते हैं। वेबसाइट से स्क्रूटनी फॉर्म डाउनलोड करें। ठीक है, रिजल्ट आने के बाद अगर आपको लगता है कि मेरा और नंबर आना चाहिए था, आप चाहते हैं कि मेरा दोबारा कॉपी चेक हो, तो आपको यहाँ पर स्क्रूटनी फॉर्म भरना पड़ेगा। फिलहाल हम लोग रिजल्ट देख लेते हैं। चलिए यहाँ पर हम लोग क्लिक करेंगे रिजल्ट, डाउनलोड रिजल्ट में, तो यहाँ पर एक नया विंडो ओपन हो चुका है। यहाँ पर साफ-साफ लिखा हुआ है डाउनलोड your result, फिर नीचे लिखा हुआ है रिजल्ट 10 से 20 अक्टूबर के बीच जारी किया जाएगा। आज है 17 अक्टूबर 2022 और यहाँ पर देखिए 10 से लेकर 20 अक्टूबर के बीच में रिजल्ट आएगा, ऐसा लिखा हुआ है। तो आप लोग टेंशन मत लीजिए, अभी भी आपके पास 3 दिन टाइम है। ठीक है, आप कैसे डाउनलोड करें, करेंगे उसको भी मैं नीचे बता दे रहा हूँ। यहाँ पर देखिए अप, आपको अपना एप्लीकेशन नंबर फिल करना पड़ेगा। यहाँ पर your application number और आपका डेट ऑफ बर्थ यहाँ पर फिल कीजिएगा। उसके बाद यहाँ पर सर्च रिजल्ट में क्लिक कीजिएगा, आपका रिजल्ट आपके सामने आ जाएगा। अगर आपको लगता है कि दोबारा आपको चेक करवाना चाहिए तो आप दोबारा चेक करवाने के लिए फॉर्म भर दीजिएगा। तो आपको पता चल गया है कि 10 से 20 अक्टूबर के बीच में आपका रिजल्ट आएगा। आज 17 तारीख है, 17, 18, 19, 20, 3-4 दिन, लगभग 3 दिन मानकर चलिए। ठीक है, 3 दिन के अंदर आपका रिजल्ट आ जाएगा। कभी भी आ सकता है, आज आएगा कल आएगा, लेकिन 20 तारीख तक आ जाएगा। ठीक है, और अगर आपको स्क्रूटनी कराना है तो आप 22 तारीख से 27 तारीख तक, I think 27 तक ही डेट है। देखिए, अगर आपको स्क्रूटनी करना है तो फिर 22 से 27 अक्टूबर तक का डेट है। इसके बीच में आपको यहाँ पर देखिए व्हाट्सअप नंबर भी दिया हुआ है। ठीक है, व्हाट्सअप नंबर दिया हुआ है और यहाँ पर ईमेल दिया हुआ है, यहाँ पर आप भेज सकते हैं दोबारा चेक कराने के लिए। तो आप लोग को पता चल गया होगा कि Ramaanya talent Scholarship exam का रिजल्ट कब आएगा। I hope आपको वीडियो पसंद आया होगा। वीडियो अच्छी लगी तो वीडियो को लाइक करके चैनल को अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया है तो सब्सक्राइब करके बेल आइकन ऑल पर जरूर क्लिक कर दीजिए, ताकि इस तरीके का वीडियो मैं जब भी अपलोड करूं आप तक नोटिफिकेशन पहुंच जाए।